नमस्कार दोस्तों, आज हम आप सबको लाभ हानि में बेईमान दुकानदार पे आधारित प्रश्न पढ़ाते हैं दोस्तों साथी। तो देखिए दोस्तों, आज का पहला सवाल क्या कह रहा है, एक बेईमान दुकानदार अपना सामान क्रय मूल्य पर बेचने का दावा करता है, परंतु वह एक केजी के स्थान पर 900 ग्राम के झूठे वजन का प्रयोग करता है। तो बताइए उसे कुल कितने प्रतिशत का लाभ होगा। अब देखिए दोस्तों, बेईमान दुकानदार में सवालों को लगाने के लिए दोस्तों आपको एक छोटा सा पॉइंट बता रहे हैं दोस्तों। इस पॉइंट पे अगर आप काम करेंगे दोस्तों तो बेईमान दुकानदार के सवालों को लगाना बहुत आसान होगा दोस्तों। देखिए दोस्तों, पॉइंट क्या बता रहे हैं आपको, जो गलत वाट होता है दोस्तों उसी को हमेशा सीपी माना जाता है। बेईमान दुकानदार पे आधारित प्रश्न में दोस्तों गलत वाट को सीपी माना जाता है। इसका मतलब है दोस्तों साथी, जो भी गलत वाट होगा दोस्तों, गलत वाट होगा उसको क्या मानेंगे दोस्तों, उसको सीपी मानेंगे। गलत वाट को सीपी माना जाता है। बस ये छोटा सा पॉइंट है दोस्तों, इसको ध्यान में रखेंगे तो सवाल लगाना बड़ा आसान हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों, एक के जी के स्थान पे 900 ग्राम झूठे वजन का प्रयोग करता है, इसका मतलब सीपी क्या हो गया, गलत वाट 900 ग्राम है तो 900 ग्राम हो गया दोस्तों, 900 ग्राम सीपी हो गया दोस्तों। एसपी क्या होगा दोस्तों, एसपी होगा एक, एक हज़ार ग्राम, एक हज़ार ग्राम एसपी हो गया दोस्तों। अब देखिए दोस्तों, इसका मतलब है व्यक्ति जो दुकानदार है वो 900 ग्राम तोड़ रहा है, लेकिन कस्टमर को लग रहा है 1000 ग्राम दे रहा है, ऐसे नहीं समझ पा रहे हैं दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको एक पॉइंट बना के समझा देते हैं दोस्तों साथी, इस पॉइंट को समझ जाएंगे तो बेईमान दुकानदार के हर एक सवाल लगाने योग्य हो जाएंगे। ये मान लीजिए दोस्तों दुकानदार है, ये दुकानदार है, ये दुकानदार है दोस्तों, और ये सामान खरीदने वाला है, ये दोस्तों सामान खरीदने वाला व्यक्ति है। अब देखिए दोस्तों, दुकानदार को लग रहा है कि हम एक केजी सामान ले रहे हैं, लेकिन ये क्या कर रहा है, 900 ग्राम का वजन का प्रयोग कर रहा है। इसका मतलब सीपी कितना हो जाएगा दोस्तों, झूठा हुआ सीपी हो जाएगा, 900 ग्राम सीपी हो गया। और एसपी कितना होगा दोस्तों, एसपी हो जाएगा 1000 ग्राम। ये व्यक्ति समझ रहा है कि हमको एक केजी सामान मिल रहा है। अब देखिए दोस्तों, ऐसे तो देखिए दोस्तों, ये 900 ग्राम के पैसे, 900 ग्राम के पैसे का सामान दे रहा है, लेकिन ले कितना रहा है, 1000 ग्राम के पैसे का सामान ले रहा है। मतलब 1000 केजी का जितना दाम है दोस्तों उतना पैसा ले रहा है, लेकिन इसको रियल में नौ सौ नौ सौ ग्राम की नौ सौ ग्राम जितने का सामान है, जितने का पैसा है, उतना ही ये दे रहा है, लेकिन ये ले रहा है 1000 ग्राम का। इसका मतलब रुपए में तो इसको लाभ होगा दोस्तों, तो कितने का लाभ होगा वही तो पूछ रहा है दोस्तों। तो लाभ प्रतिशत निकाल लेंगे दोस्तों, दुकानदार को कितने का लाभ होगा, तो लाभ प्रतिशत 900 ग्राम 1000 दिया तो कितने का, एक एक सौ का लाभ हो गया कितने पे दोस्तों, सीपी को नीचे रखेंगे गुणे सौ कर देंगे। अब देखिए दोस्तों, दो जीरो दो जीरो काट देंगे, इसका भाग लगेंगे तो ग्यारह से ही एक बटे नौ प्रतिशत का लाभ हो जाएगा। आशा और उम्मीद करते हैं दोस्त ये सवाल आप बड़े आराम से समझ गए होंगे। तो नेक्स्ट अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों साथी। अब देखिए प्यारे दोस्तों, नेक्स्ट अगला सवाल क्या कह रहा है, एक बेईमान दुकानदार अपना सामान क्रय मूल्य पर बेचने का दावा करता है, परंतु वह एक मीटर के स्थान पर 80 सेंटीमीटर का प्रयोग करता है, तो बताइए उसे कुल कितने प्रतिशत का लाभ होगा। अब देखिए दोस्तों, सीपी क्या हो जाएगा दोस्तों, सीपी आपका हो जाएगा 80 सेंटीमीटर, 80 सेंटीमीटर सीपी हो जाएगा। एसपी क्या हो जाएगा दोस्तों, एसपी हो जाएगा एक मीटर का मतलब सौ, सौ सेंटीमीटर हो जाएगा दोस्तों साथी। अब बताइए दोस्तों, 80 सेंटीमीटर का जितना पैसा है दोस्तों उतना ही सामान दे रहा है, लेकिन ले रहा है एक, सौ सेंटीमीटर का दाम ले रहा है दुकानदार, तो फायदा होगा दोस्तों, लाभ होगा, तो लाभ प्रतिशत निकाल लेंगे दोस्तों। तो लाभ प्रतिशत निकालेंगे कितना मिल जाएगा दोस्तों, बीस का लाभ कितने पे दोस्तों, अस्सी पे गुणे सौ कर देंगे तो लाभ प्रतिशत, इससे काटेंगे दोस्तों चार बार में, इससे काटेंगे तो पच्चीस, तो पच्चीस प्रतिशत का लाभ होगा दुकानदार को। दुकानदार को दोस्तों साथी ट्वेंटी फाइव प्रतिशत का लाभ हो जाएगा, पच्चीस प्रतिशत का लाभ हो जाएगा। आशा और उम्मीद करते हैं दोस्तों ये सवाल आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट अगले टाइप्स के क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों साथी। अब देखिए प्यारे दोस्तों, नेक्स्ट अगला सवाल क्या कह रहा है, एक बेईमान दुकानदार अपना सामान छः प्रतिशत हान पर बेचने का दावा करता है, परंतु वह जिस वाट का प्रयोग करता है उसका वजन 900 ग्राम है, तो बताइए इस कारोबार में उसे कुल कितने प्रतिशत का लाभ होगा। अब देखिए दोस्तों गलत वाट क्या है 900 ग्राम, इसका मतलब सीपी क्या हो गया दोस्तों, सीपी हो गया दोस्तों 900 ग्राम। इसका मतलब है दुकानदार जो है कस्टमर को 900 ग्राम के सामान जितना का पैसा उतने का सामान दे रहा है दोस्तों साथी, लेकिन ले कितना कितने का पैसा ले रहा है ये देखेंगे दोस्तों, इसका मतलब एसपी निकालेंगे। तो देखिए दोस्तों वो एक के जी तौला होगा सामान, इसका मतलब एक हज़ार ग्राम सामान तौला होगा दोस्तों। एक हज़ार ग्राम में से वो दे रहा है इतना, तो एसपी कितना किया है ये निकालते हैं दोस्तों, एसपी निकालते हैं। सीपी हमको क्या मिला 900 ग्राम मिला, एसपी निकालेंगे तो बताइए दोस्तों छः प्रतिशत हान पर बेचने का दावा करता है, इसका एक प्रतिशत का मान निकालेंगे तो दस मिल जाएगा दोस्तों, दो अंक पे दशमलव दस, तो छः का मान निकालेंगे साठ मिल जाएगा, तो इसी में से साठ घटा देंगे तो बेचेगा कितने में दोस्तों, तो एस पी निकालेंगे दोस्तों तो नौ सौ चालीस रुपये में सामान बेचेगा। इसका मतलब नौ सौ चालीस ग्राम सामान बेच रहा है, सामान नौ नौ सौ ग्राम के पैसे का सामान दे रहा है, लेकिन सामान पैसे कितने पैसे का सामान का दाम ले रहा है दोस्तों, तो 940 ग्राम के दाम का पैसा ले रहा है दुकानदार। इसलिए दुकानदार को क्या होगा दोस्तों, फायदा हो जाएगा। कितने का फायदा होगा दोस्तों, तो देखिए दोस्तों 40 ग्राम का फायदा होगा तो लाभ प्रतिशत निकाल लेंगे, लाभ प्रतिशत निकालेंगे कितना दोस्तों, 40 ग्राम का लाभ हुआ है कितने पे दोस्तों, 900 गुणे सौ कर देंगे, दो जीरो दो जीरो काट देंगे दोस्तों, तो क्या मिल जाएगा दोस्तों, चार सही चार बटे नौ प्रतिशत का क्या हो जाएगा, चार सही चार बटे नौ प्रतिशत का लाभ हो जाएगा। इसका मतलब उस दुकानदार को चार सही चार बटे नौ प्रतिशत का लाभ हो जाएगा। आशा और उम्मीद करते हैं दोस्त ये सवाल आप बड़े आराम से समझ गए होंगे। नेक्स्ट अगले सवाल पे चलते हैं दोस्तों साथी। अब देखिए प्यारे दोस्तों नेक्स्ट अगला सवाल क्या कह रहा है, एक बेईमान दुकानदार अपना सामान पंद्रह प्रतिशत लाभ पर बेचने का दावा करता है, परंतु वह जिस वाट का प्रयोग करता है उसका वजन 920 ग्राम है, तो बताइए इस कारोबार में उसे कुल कितने प्रतिशत का लाभ होगा। अब देखिए दोस्तों सामान पहले देखिए दोस्तों, सामान जो है वो एक के जी, इसका मतलब एक हज़ार ग्राम का क्या है दोस्तों, वस्तु है। जैसे बना रहे हैं दोस्तों साथी सवालों को ऐसे आप बनाना सीखिए तो काम करना रियल में बहुत आसान होगा दोस्तों साथी। अब देखिए दोस्तों गलत वाट कितना है 920 ग्राम, इसका मतलब एक के जी का सामान है, लेकिन सीपी कितना कर रहा है, सीपी कर रहा है 920 ग्राम, 920 ग्राम ही दे रहा है सामान को। अब कह रहा है जो दुकानदार है वो कह रहा है कि हम पंद्रह परसेंट लाभ पर अपना सामान बेचेंगे। अब देखिए दोस्तों अगर हम एक हज़ार का दस प्रतिशत का मान पूछें तो आप क्या बताएंगे दोस्तों, दस का मान तो एक अंक पे दशमलव सौ बता देंगे, पाँच का मान पूछें तो पचास बता देंगे दोस्तों, क्योंकि दस का आधा तो इसका मतलब पंद्रह का मान निकालेंगे क्या मिल जाएगा दोस्तों, अगर हम पंद्रह प्रतिशत का मान निकालते हैं तो एक सौ पचास रुपये मिल जाएगा। इसका मतलब सामान बेचेगा कितने में, एस पी कितने में क्या रहेगा दोस्तों, तो देखिए दोस्तों एक हज़ार तो पहले एक हज़ार ग्राम था और पंद्रह एक सौ पचास ग्राम का और पैसा ले रहा है, तो कितना हो गया दोस्तों, टोटल हो जाएगा ग्यारह सौ पचास ग्राम, ग्यारह सौ पचास। देखिए दोस्तों, दुकानदार रियल में सामान दे रहा है 920 ग्राम का जितने का पैसा है उतने पैसे का सामान दे रहा है, लेकिन कितने पैसे ले रहा है कस्टमर से, तो कस्टमर से पैसा ले रहा है 1150 ग्राम के पैसे का पैसा ले रहा है। अब देखिए दोस्तों लाभ हो जाएगा, इसका मतलब कितने का लाभ हुआ, तो लाभ प्रतिशत निकाल लेंगे दोस्तों साथी। तो लाभ प्रतिशत निकालेंगे कितने का लाभ, इसमें से इसको घटा देंगे दोस्तों साथी जीरो तीन, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ग्यारह दो, दो सौ तीस का लाभ हो जाएगा कितने पे दोस्तों, नौ सौ बीस पे। अब काट पीट करेंगे दोस्तों तो आपको आंसर मिल जाएगा। अब देखिए दोस्तों जीरो से जीरो काट लेंगे दोस्तों साथी, इसको काट देंगे तेईस दोस्तों, इससे काटेंगे तो चार बार में कट जाएगा, ये चार बार में कट जाएगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों दस, और ये इसको काटेंगे चार। अब देखिए दोस्तों इसको काट देंगे तो यहाँ पे दो, इसको काटेंगे तो पाँच, इसको काट देंगे तो पाँच, तो कितने प्रतिशत का लाभ हो जाएगा दोस्तों, पच्चीस प्रतिशत का लाभ हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव प्रतिशत का लाभ हो जाएगा। इसका मतलब जो भी दुकानदार है उसको पच्चीस प्रतिशत का लाभ हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों तेईस चौका कर देंगे तो बावन हो जाएगा, इसका मतलब तेईस से काट देंगे कट जाएगा, तो लाभ प्रतिशत निकालेंगे कितना आ जाएगा दोस्तों ट्वेंटी फाइव, इसका मतलब दुकानदार को पच्चीस प्रतिशत का लाभ हो जाएगा। आज और उम्मीद करते हैं दोस्तों ये सवाल आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट अगले सवाल पे चलते हैं दोस्तों साथी। अब देखिए दोस्तों अगले टाइप्स का प्रश्न क्या कह रहा है, एक बेईमान दुकानदार अपना सामान दस प्रतिशत लाभ पर बेचने का दावा करता है, परंतु वह जिस वाट का प्रयोग करता है उसका वजन बीस प्रतिशत कम है, तो बताइए इस कारोबार में उसे कुल कितने प्रतिशत का लाभ होगा। अब देखिए दोस्तों सामान को दस प्रतिशत लाभ पर बेचने का दावा करता है, इसका मतलब देखिए दोस्तों एक हज़ार मान लीजिए एक हज़ार ग्राम का कोई वस्तु था, सामान था। अब देखिए दोस्तों सामान के कह रहा है बीस प्रतिशत कम वजन का प्रयोग करता है, बीस प्रतिशत कम वाट का प्रयोग कर रहा है, इसका मतलब बीस प्रतिशत घटा दे रहा है। इसका मतलब सीपी कितने का किया होगा दोस्तों, तो सीपी निकाल लेंगे, सीपी निकालेंगे क्या मिल जाएगा दोस्तों, इसका बीस दस का मान निकालेंगे सौ, बीस का मान निकालेंगे दो सौ, तो दो सौ का मतलब क्या है दोस्तों अस्सी सौ ग्राम दे रहा है दुकानदार, अस्सी सौ ग्राम दे रहा है, लेकिन बेचेगा कितने में दोस्तों, तो दस परसेंट लाभ पे बेचने का दावा करता है, इसका मतलब ई एस पी क्या मिल जाएगा दोस्तों, ई एस पी निकालेंगे तो ग्यारह सौ ग्राम मिल जाएगा। इसका मतलब सामान दे रहा है दोस्तों आठ सौ ग्राम पैसे का और पैसा ले रहा है दोस्तों ग्यारह सौ ग्राम के पैसे का, तो लाभ हो जाएगा। जो भी दुकानदार है उसको लाभ हो जाएगा। तो लाभ प्रतिशत निकालेंगे, लाभ प्रतिशत निकालेंगे कितना मिल जाएगा दोस्तों, लाभ प्रतिशत इसमें से इसको घटा देंगे दोस्तों तो तीन सौ का लाभ कितने पे दोस्तों आठ सौ पे गुणे सौ कर देंगे तो प्रतिशत मिल जाएगा। अब देखिए दोस्तों दो जीरो दो जीरो काट देंगे, इसको काटेंगे चार से दो हो जाएगा, इसको काटेंगे तो पच्चीस, तो कितना हो जाएगा दोस्तों पचहत्तर बटे पचहत्तर बटे दो हो जाएगा दोस्तों। भाग लगा देंगे तीन दूना छः, उसके बाद दोस्तों सात दूना चौदह दशमलव पाँच, इसका मतलब साढ़े सैंतीस प्रतिशत का क्या होगा दोस्तों लाभ हो जाएगा। इसका मतलब जो भी दुकानदार है उसको साढ़े सैंतीस प्रतिशत का लाभ हो जाएगा। आशा और उम्मीद करते हैं दोस्त ये सवाल आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट अगले सवाल पे चलते हैं। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे हम सीपी कैसे निकालें, यहाँ पे एसपी कैसे निकालें, ये इसमें अगर डाउट या दिक्कत है तब आप सवाल नहीं लगा पाएंगे। लेकिन देखिए दोस्तों इस सवाल पे आपको बता देते हैं निकालें कैसे हैं। देखिए सामान को बीस प्रतिशत कम जो वाट रखा है एक हज़ार ग्राम का, वो बीस प्रतिशत कम वाट है। इसका मतलब बीस प्रतिशत कम है तो इसका हम बीस प्रतिशत का मान निकाल कर इसमें से घटा दिए हैं। अब देखिए दोस्तों, अगर हम दस का मान निकालते हैं, दस प्रतिशत का मान निकालते हैं तो मिलता है सौ। तो बीस का मान निकालेंगे तो इसका दो गुना है तो दो गुना कर देंगे दो सौ। इसका मतलब है एक हज़ार में से दो सौ को हम घटा देंगे तो सामान दिया कितना है दोस्तों, आठ सौ ग्राम दिया है। अब देखिए दोस्तों, दस परसेंट लाभ पर बेचने का दावा करता है तो फिर इसी का दस का मान निकालेंगे, सौ मिल जाएगा दोस्तों। अब सौ इसी में जोड़ देंगे तो बेचा है ग्यारह सौ ग्राम। इसका मतलब है आठ सौ ग्राम के पैसे का सामान दे रहा है, लेकिन कितने ग्राम के पैसे का सामान मतलब पैसा ले रहा है तो ग्यारह सौ ग्राम पैसे का सम, इतने ग्राम के पैसे ले रहा है, दे रहा है इतने ग्राम का पैसे, लेकिन ले रहा है इतने ग्राम के पैसे, तो फायदा हो जाएगा दुकानदार को। कितने का फायदा हुआ दोस्तों, तो पचहत्तर बटे दो काट पीट करेंगे तो क्या मिल जाएगा दोस्तों, सैंतीस दशमलव पाँच प्रतिशत का लाभ हो जाएगा दुकानदार को। नेक्स्ट अगले सवाल पे चलते हैं दोस्तों। प्यारे दोस्तों, नेक्स्ट अगला सवाल क्या कह रहा है, एक बेईमान दुकानदार अपना सामान बीस प्रतिशत लाभ पर बेचने का दावा करता है, परंतु वह जिस वाट का प्रयोग करता है उसका वजन दस प्रतिशत कम है, तो बताइए इस कारोबार में उसे कुल कितने प्रतिशत का लाभ या हानि होगा। अब देखिए दोस्तों, मान लीजिए एक के जी का सामान था, इसका मतलब एक हज़ार ग्राम, एक हज़ार ग्राम मान लीजिए दोस्तों। अब सीपी आप आराम से निकाल लेंगे दोस्तों, दस प्रतिशत कम है तो सीपी क्या मिल जाएगा दोस्तों, सीपी निकालेंगे तो दस का मान घटा देंगे तो नौ सौ ग्राम, इसका मतलब सामान बेचेगा नौ सौ ग्राम, नौ सौ ग्राम का। एसपी निकालेंगे तो एसपी क्या मिल जाएगा दोस्तों, बीस प्रतिशत लाभ पे बेचने का दावा करता है, दस का मान सौ तो बीस का मान दो, दो सौ जोड़ देंगे दोस्तों, बारह सौ में सामान बेचेगा। अब बताइए दोस्तों, नौ सौ नौ सौ ग्राम के सामान का पैसे का सामान दे रहा है, लेकिन ले रहा है दोस्तों कितने ग्राम के पैसे का पैसा ले रहा है, तो बारह सौ ग्राम के पैसे। आप ऐसे देखिए दोस्तों, मान लीजिए आप दुकानदार हैं तो आप दे रहे हैं सामान दे रहे हैं नौ सौ ग्राम के पैसे का सामान दे दे रहे हैं, मतलब इतने ग्राम के पैसे का सामान दिए हैं। अब पैसा कितने लिए हैं कस्टमर से, कस्टमर से पैसा ले रहे हैं बारह सौ ग्राम का, तो आपको लाभ होगा दोस्तों साथी, तो लाभ प्रतिशत निकालेंगे दोस्तों, लाभ प्रतिशत निकालेंगे कितना हो जाएगा दोस्तों, तो तीन सौ का लाभ कितने पे दोस्तों, नौ सौ पे गुणे सौ कर देंगे तो लाभ प्रतिशत निकल जाएगा दोस्तों। काट देंगे दोस्तों, दो जीरो दो जीरो काट देंगे, इससे काटेंगे तीन, तो तैंतीस सही एक बटे तीन प्रतिशत का क्या आ जाएगा दोस्तों, लाभ हो जाएगा। तैंतीस सही एक बटे तीन प्रतिशत का लाभ होता है। आशा और उम्मीद करते हैं दोस्त ये सवाल आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट अगले सवाल के चल, तरफ चलते हैं दोस्त। अब देखिए प्यारे दोस्तों, नेक्स्ट अगला सवाल क्या कह रहा है, एक बेईमान दुकानदार सामान खरीदते समय बीस प्रतिशत की चोरी करता है और सामान बेचते समय बीस प्रतिशत की चोरी करता है, तो बताइए इस कारोबार में उसे कुल कितने प्रतिशत का लाभ या हानि होगा। अब देखिए दोस्तों, सामान खरीदते समय भी बीस प्रतिशत की चोरी किया है, बेचते समय बीस प्रतिशत की चोरी किया है, इसका मतलब लाभ होगा। तो देखिए दोस्तों, अगर हम लाभ प्रतिशत निकालेंगे तो क्या मिल जाएगा दोस्तों, आप परिवर्तन वाला दोस्तों साथी फार्मूला लगा लेंगे, तो परिवर्तन वाला फार्मूला लगा लेंगे तो बीस प्रतिशत सामान खरीदते समय चोरी किया है, बीस प्रतिशत बेचते समय, अब प्लस बीस इंटू बीस बट्टे क्या कर लेंगे दोस्तों, सौ कर लेंगे, क्योंकि दोनों बार लाभ हो रहा है। सामान खरीद रहा है तब भी दुकानदार बीस प्रतिशत का लाभ ले रहा है और सामान बेच रहा है तब भी दुकानदार बीस प्रतिशत का लाभ ले रहा है, तो दोनों लाभ है, इसलिए दोनों को क्या कर देंगे दोस्तों, जोड़ देंगे, इसलिए प्लस सिंबल लिए हैं दोस्तों। किसी में दुकानदार को हानि नहीं हो रहा है, यहाँ भी लाभ है यहाँ भी लाभ है, तो प्लस सिंबल का यूज कर लेंगे।
अब देखिए दोस्तों, आप समझ गए, इन दोनों को जोड़ देंगे तो क्या मिल जाएगा चालीस। अब दो जीरो दो जीरो काट देंगे, तीन को जोड़ देंगे तो चार, तो क्या मिल जाएगा दोस्तों, चौवालीस प्रतिशत का लाभ मिल जाएगा। इसका मतलब दुकानदार को चौवालीस प्रतिशत का लाभ हो जाएगा। आशा और उम्मीद करते हैं दोस्तों ये सवाल आप समझ गए होंगे। अगर दोस्तों आप ऐसे नहीं समझ पाते तो देखिए दोस्तों आपको मेथड टू भी बताते हैं। मान लीजिए दोस्तों सामान खरीदते समय बीस प्रतिशत की चोरी किया है, इसका मतलब मान लीजिए सामान एक के जी का था, एक के जी का मतलब है दोस्तों एक हज़ार ग्राम, एक हज़ार ग्राम का वो क्या किया, सामान खरीदा, तो सामान खरीदते समय बीस प्रतिशत की चोरी किया। इसका मतलब कितना ग्राम सामान खरीद लेगा दोस्तों, इसका दस का मान सौ, बीस का मान दो सौ, तो इसका मतलब है सामान वो खरीद लिया रियल में बारह सौ ग्राम, बारह सौ ग्राम जितने एक हज़ार ग्राम का पैसा दिया, लेकिन सामान लिया कितने ग्राम का, तो बारह सौ ग्राम के पैसे का सामान ले लिया, ले लिया। अब देखिए दोस्तों बीस परसेंट बेचते समय चोरी किया है, इसका दोस्तों दस का मान निकालेंगे तो क्या मिल जाएगा एक सौ बीस, बीस का मान निकालेंगे दो सौ चालीस, इसका मतलब इसी में दो सौ चालीस ऐड कर देंगे तो बेचेगा सामान कितने में दोस्तों, तो सामान बेचेगा चौदह सौ चालीस। इसका मतलब है दोस्तों व्यक्ति सामान, दुकानदार सामान खरीदा है एक हज़ार ग्राम, मतलब एक हज़ार ग्राम के पैसे का सामान बेच रहा है, लेकिन कस्टमर से कितना ले रहा है, चौदह सौ चालीस ग्राम के पैसे का सामान ले रहा है, तो कितने का लाभ हो जाएगा दोस्तों, तो लाभ प्रतिशत निकाल लेंगे दोस्तों। तो लाभ लाभ प्रतिशत देखिए दोस्तों इधर निकाल देते हैं लाभ प्रतिशत, तो लाभ प्रतिशत निकालते हैं कितना आ जाएगा दोस्तों चार सौ चालीस कितने पे दोस्तों एक हज़ार पे गुणे सौ कर देंगे तो प्रतिशत मिल जाएगा, तीन जीरो तीन जीरो काट देंगे दोस्तों तो क्या मिलेगा दोस्तों चवालीस प्रतिशत का लाभ हो जाएगा। इसका मतलब दुकानदार को चवालीस प्रतिशत का लाभ हो जाएगा। आज सर उम्मीद करते हैं दोस्तों ये सवाल आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट अगले सवाल पे चलते हैं दोस्तों। देखिए प्यारे दोस्तों नेक्स्ट अगला सवाल क्या कह रहा है, एक बेईमान दुकानदार सामान खरीदते समय दस प्रतिशत की चोरी करता है और सामान बेचते समय दस प्रतिशत की चोरी करता है, तो बताइए इस कारोबार में उसे कुल कितने प्रतिशत का लाभ होगा। अब देखिए दोस्तों एक सवाल आप सिखा दिए आप सबों को, चाहे आप मेथड वन से सवाल लगाइए चाहे टू से लगाइए। तो देखिए दोस्तों दुकानदार को लाभ प्रतिशत निकाल लेंगे तो लाभ प्रतिशत क्या मिल जाएगा दोस्तों, दस प्लस दस माइनस दस, सॉरी प्लस दस इंटू दस। प्लस क्यों करते हैं, क्योंकि दोस्तों सामान खरीदते समय भी लाभ है, सामान बेचते समय भी लाभ है, इसलिए प्लस बटे सौ। अब देखिए दोस्तों इन दोनों को जोड़ेंगे तो बीस प्लस एक, क्योंकि दो जीरो दो जीरो कट जाएगा एक, तो कितने प्रतिशत का लाभ हो जाएगा दोस्तों, इक्कीस प्रतिशत का लाभ हो जाएगा। इसका मतलब दुकानदार को इक्कीस प्रतिशत का लाभ हो जाएगा। आशा और उम्मीद करते हैं दोस्तों ये सवाल आप बड़े आराम से समझ गए होंगे। तो नेक्स्ट अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं दोस्त, अब टाइप ही चेंज करते हैं, नेक्स्ट अगले टाइप्स के सवालों पे चलते हैं। अब देखिए प्यारे दोस्तों नेक्स्ट अगला सवाल क्या कह रहा है, एक बेईमान दुकानदार वस्तु पर बीस प्रतिशत अधिक अंकित करता है परंतु दस प्रतिशत की छूट भी देता है। यदि एक के जी के बजाय नौ सौ, नौ सौ ग्राम वस्तु ही दे तो कुल मिलाकर लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। देखिए दोस्तों अभी तक बेईमान दुकानदार पर आधारित प्रश्न जितने भी सवाल कराए हैं उसमें से सबसे बेस्ट सवाल ये है दोस्तों। तो देखिए दोस्तों आपको कोई भी टाइप पढ़ाते हैं ना दोस्तों, अगर आप शुरू से लेकर लास्ट तक वो वीडियो देखेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा। तो प्लीज़ दोस्तों अगर आप चैनल पे अभी तक बने हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें दोस्तों साथ ही।
अब देखिए दोस्तों इस सवाल को बनाएंगे कैसे, तो देखिए दोस्तों पहले अब मान लीजिए देख, देखिए दोस्तों पहले हम लाभ निकालते हैं। मान लीजिए कोई दुकानदार है वो बीस प्रतिशत अधिक अंकित कर दिया तो बीस प्रतिशत का लाभ ले लिया दोस्तों। अब दस प्रतिशत की छूट दिया है, इसका मतलब पहले लाभ प्रतिशत निकाल लेते हैं। पहले का लाभ, इसका मतलब लाभ वन निकालते हैं। लाभ वन कितना होगा दोस्तों, तो बीस माइनस छूट है तो दस, फिर प्लस सॉरी माइनस हो जाएगा दोस्तों, परिवर्तन वाला फार्मूला बीस इंटू दस बटे सौ कर देंगे दोस्तों, दो जीरो दो जीरो काट देंगे दोस्तों, इसमें से काटेंगे तो क्या मिल जाएगा दोस्तों, दस माइनस दो तो कितना आ जाएगा दोस्तों, आठ प्रतिशत। इसका मतलब है पहले दुकानदार को आठ प्रतिशत का लाभ होगा। तो लाभ होने का मतलब है दोस्तों, देखिए दोस्तों अगर मान लीजिए दोस्तों, अगर मान लीजिए सौ रुपये का सामान था, सौ रुपये का सामान था तो बेचेगा कितने में दोस्तों, तो बेचेगा एक सौ आठ रुपये में। अगर सौ रुपये का सामान व्यक्ति एक सौ आठ में बेचता है तभी तो उसको लाभ होगा दोस्तों, तभी लाभ होगा। अब आगे कह रहा है कि वह एक केजी के स्थान पे 900 ग्राम का प्रयोग, झूठे वजन का प्रयोग करता है। इसका मतलब यहाँ का सीपी निकालेंगे तो क्या मिल जाएगा दोस्तों, यहाँ का सीपी निकालते हैं तो 900 ग्राम झूठा वजन सीपी होता है, तो 900 ग्राम जो है सीपी है। एसपी कितना होगा दोस्तों, एसपी हो जाएगा आपका तो एक हज़ार ग्राम, एक हज़ार ग्राम दोस्तों आपका एसपी हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों हम सीपी बाई एसपी में रिलेशन निकालेंगे। रिलेशन कैसे निकालेंगे, तो देखिए दोस्तों सीपी कितना है, 900 ग्राम है, यहाँ का सीपी का मान कितना है दोस्तों, 100 है। ये सीपी का मान ले लिए दोस्तों। अब एसपी का मान लेंगे तो एसपी का मान कितना होगा दोस्तों, एसपी का मान यहाँ पे 108 है, 108 गुणे यहाँ पे कितना है दोस्तों, 1000 है। अब देखिए दोस्तों आपको कुछ भी काम नहीं करना है, बस काट पीट करना है। तो देखिए दोस्तों काट देते हैं, दो जीरो से दो जीरो काट देते हैं, एक जीरो यहाँ का काट देते हैं, नौ से इसको काटते हैं तो नौ एक नौ नौ, नौ दो नौ अट्ठारह। अब देखिए दोस्तों दो से काट देंगे तो दो से काटेंगे तो यहाँ पे पाँच आ जाएगा और यहाँ पे छः आ जाएगा। अब देखिए दोस्तों मान लीजिए आप पाँच रुपये का सामान खरीद के लाए हैं और छः रुपये में बेच दिए हैं तो क्या होगा दोस्तों, लाभ हो जाएगा। तो लाभ प्रतिशत निकाल लेंगे दोस्तों। तो लाभ प्रतिशत निकालते हैं, कितना आ जाएगा दोस्तों, एक रुपये का लाभ पाँच पे गुणे सौ कर देंगे तो कितने का लाभ आ जाएगा दोस्तों, बीस प्रतिशत का लाभ आ जाएगा। इसका मतलब कुल मिलाकर उस दुकानदार को बीस प्रतिशत का लाभ होगा। जब वस्तु कंप्लीट पूरी तरह से बेच देगा तो दुकानदार उसको बीस प्रतिशत का लाभ हो जाएगा। आशा और उम्मीद करते हैं दोस्त ये सवाल आप बड़े आराम से समझ गए होंगे, इसमें आपको डाउट या दिक्कत नहीं हुआ होगा। तो नेक्स्ट अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। एक बार देखिए दोस्तों आपको फिर से बता देते हैं, पहले बीस प्रतिशत अधिक अंकित किया तो यहाँ से लाभ हो गया, अब दस प्रतिशत का छोड़ दिया तो रियल में पहले सामान पे कितने का वो लाभ पाया होगा, तो पहले वो रियल में लाभ पाया होगा आठ प्रतिशत का। तो बताइए आठ प्रतिशत का अगर कोई व्यक्ति लाभ पा रहा है तो सौ रुपये का सामान जब एक सौ आठ में बेचेगा तभी तो आठ प्रतिशत का लाभ होगा। तो यहाँ से सी पी एस पी निकाल लिए। अब कह रहा है कि वो झूठे एक ग्राम की जगह वो नौ सौ ग्राम दे रहा है, तो यहाँ का सी पी नौ सौ ग्राम हो गया, एस पी एक हज़ार ग्राम हो गया। अब सी पी में एस पी में रिलेशन निकालते हैं दोस्तों, रिलेशन निकालेंगे तो देखिए दोस्तों नौ सौ ग्राम यहाँ सी पी, यहाँ एक हज़ार सौ सी पी है। अब देखो बटे एस पी है तो एस पी कर देंगे, काट पीट करेंगे तो क्या मिल जाएगा दोस्तों, पाँच बटे छः मिल जाएगा। इसका मतलब पाँच रुपये का सामान आप छः में बेच रहे हैं तो लाभ हो जाएगा एक का कितने पे, पाँच पे, तो कितना आएगा दोस्तों बीस। तो इस सवाल का राइट आंसर होता है दोस्तों बीस प्रतिशत। आशा और उम्मीद करते हैं दोस्तों ये सवाल आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट अगले सवाल की तरफ चलते हैं दोस्तों साथी। अब देखिए प्यारे दोस्तों नेक्स्ट अगला सवाल क्या कह रहा है, एक बेईमान दुकानदार चार प्रतिशत स्थान पर अपना सामान बेचने का दावा करता है, परंतु वह एक केजी के स्थान पर 900 ग्राम के झूठे वजन का प्रयोग करता है, तो बताइए उसे कितने प्रतिशत का लाभ होगा। अब देखिए लाभ या हानि निकालना है दोस्तों साथी, तो कुछ भी नहीं करना है, गलत वाट को सीपी मानेंगे। गलत वाट क्या है दोस्तों, 900 ग्राम है, 900 ग्राम सीपी हो गया। अब देखिए दोस्तों चार प्रतिशत हानि पर बेचने का दावा करता है, तो 1000 ग्राम का सामान है लेकिन चार प्रतिशत का हानि, तो एक का मान निकालेंगे दस, चार का मान निकालेंगे तो चालीस। इसका मतलब बेचेगा कितने में दोस्तों, एसपी करेगा नौ सौ साठ रुपये में। अब बताइए दोस्तों 900 ग्राम का सामान है, 960 ग्राम का पैसा ले रहा है, तो लाभ हो जाएगा दोस्तों 60 ग्राम के पैसे का कितने, 900 पे गुणे सौ कर देंगे तो लाभ प्रतिशत क्या आ जाएगा दोस्तों। तो लाभ प्रतिशत निकालते हैं दोस्तों, लाभ प्रतिशत तो कितना मिल जाएगा, दो जीरो दो जीरो आप काट देंगे दोस्तों, इससे काट देंगे तीन बार में, इससे काटेंगे तो इससे काटेंगे दो बार में, इससे काटेंगे तीन बार में, तो बीस बटे तीन कितना मिल जाएगा दोस्तों, छः सही दो बटे तीन प्रतिशत का लाभ। इसका मतलब उस दुकानदार को छः सही दो बटे तीन प्रतिशत का लाभ हो जाएगा। आशा और उम्मीद करते हैं दोस्तों ये सवाल अब आराम से समझ गए होंगे। अब देखिए दोस्तों आज के लिए इतना ही रहने देते हैं, नेक्स्ट जल्दी ही आपसे अगले वीडियो में मुलाकात करते हैं। और देखिए दोस्तों अगर प्लीज़ आप channel पर नए हैं तो channel को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को दोस्तों साथ ही लाइक और कमेंट ज़रूर करें, इससे हमको मोटिवेशन मिलेगा दोस्तों। तो हम आपके लिए और भी अच्छी अच्छी चीज़ें लेकर आते रहेंगे आपके। देखिए दोस्तों हम आपको जितना यूट्यूब पे पढ़ा रहे हैं दोस्तों साथी, अगर रियल में आप शुरू से लेकर लास्ट तक वो चैप्टर देख लेंगे तो आप किसी भी वन डे एग्जाम का पेपर देंगे तो आपको उस चैप्टर में ज़्यादा दिक्कत या प्रॉब्लम नहीं होगा। आशा और उम्मीद करते हैं कि आप उस चैप्टर के हर सवाल लगाने योग्य होंगे। और देखिए दोस्तों आप कैसे जानेंगे कि हम हर सवाल लगाने योग्य हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं, तो आपके, आपके पास किसी भी राइटर का दोस्तों साथी किताब हो, कोई भी पेपर सेट हो, आप लगा के देखिए दोस्तों उस चैप्टर में आपको प्रॉब्लम या दिक्कत नहीं होता होगा दोस्तों। तो नेक्स्ट अगले वीडियो में मिलते हैं दोस्तों। Thank you दोस्तों।